नमस्कार दोस्तों, आज एक नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। देखिए, आज डेरोबिन ऑइंटमेंट के ऊपर हम बात करेंगे और ऐसी खुजली जो आपकी बिल्कुल असहनीय हो गई हो, ठीक हो ना रही हो, पपड़ीदार के साथ साथ जो जगह है वहाँ पर मोटी त्वचा हो गई हो, तो सोराइसिस की त्वचा जिसमें कोशिका जो रहती है वो तेज़ी से वृद्धि करती है और सूखे पेच वगैरह जब बन गए हों और बार बार खुजालने पर ब्लड सा भी आ जाए लेकिन फिर भी वो ठीक ना हो, और ये आमतौर पर जैसे घुटने के नीचे वाली त्वचा हो, कोहनी वाली त्वचा हो, ऐसी जगहों पर इस तरह की स्थिति आती है। तो डेरोबिन का जो रोल होता है वह यहाँ से शुरू होता है। 30 ग्राम का ये क्रीम आप देख सकते हैं। इसमें डिथ्रानॉल ऑइंटमेंट होता है, उसके बाद कोलतार होता है, सैलिसिलिक एसिड होता है, जो काम ये करता है कि जो जगह है त्वचा की उसको जला देता है, ख़त्म कर देता है, सेल को डेड कर देता है। और फिर उसके बाद कोई आप क्रीम लगाएंगे तो वहाँ से मुलायम त्वचा जो है वो फिर से अपनी वृद्धि करेगी और वो सोराइसिस की जो समस्या है, इन्फेक्शन की जो स्थिति है, वो इस ऑइंटमेंट के बाद ठीक हो जाती है। लेकिन देखिए, इस ऑइंटमेंट को आपको तभी लगाना चाहिए जब डॉक्टर जो है परमिट करे। ये अंदर से ऐसा दिखता है डेरोबिन, आप देख सकते हैं। और ये जो चम्मच दिया गया है इसका मतलब ये है कि जो भी जगह है जहाँ पर भी खुजली की इन्फेक्शन की स्थिति है, इस इस चम्मच से ही आप जो है इस ऑइंटमेंट को जगह पर लगाएंगे। कारण क्या है कि यदि आपने हाथों से छुआ उसे तो हो सकता है कि जहाँ जिस जगह पर आप लगा रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन आपका हाथ भी जल सकता है, तो इसलिए चम्मच दिया गया है। और जगह को अच्छे से साफ़ कर लीजिए। उसके बाद जो है थोड़ा सा मतलब इस ऑइंटमेंट को आप थोड़ा सा इस चम्मच से लेंगे और फिर संबंधित जगह पर जो है वो लगाएंगे और एक या दो घंटे के बाद फिर उस जगह को साफ पानी से धो लेंगे, क्योंकि ये ऑइंटमेंट लंबे समय तक लगा रहता है तो ज़्यादा नुकसान कर सकता है, इसलिए इसे थोड़े समय के लिए लगाया जाता है, एक या दो बार, तीन या चार बार बस, इससे ज़्यादा लगाने का नहीं होता है। डॉक्टर की पसंद के बाद आप इसे लगाएंगे तो आपको किसी तरह की कोई हानि होने की संभावना नहीं रहेगी। देखिए, ये डेड सेल्स जो रहते हैं, जो त्वचा पर जो सेल्स रहते हैं वो उसको हटाने का काम करता है। जो मोटी हो जाती है त्वचा, जहाँ पर इन्फेक्शन की स्थिति होती है, खुजली वगैरह इस तरह से, तो वहाँ पर ये काम करता है और बहुत अच्छे से काम होता है डेरोबिन ऑइंटमेंट का। देखिए, आज की तारीख में इसका एक सौ तीस रुपये एम आर पी ये usv कंपनी की आती है। और इसे ऐसा नहीं है कि रात को आप लगा के सो जाएं, सुबह उठें, ऐसी स्थिति नहीं होना चाहिए। आपको इसे लगाने के एक से दो घंटे के अंदर साफ पानी से संबंधित जगह को जो है वो धो लेना चाहिए, क्योंकि क्या होता है ये जला देता है उस जगह को, ख़त्म कर देता है और जो इन्फेक्शन की स्थिति होती है उसको भी ख़त्म कर देता है। तो वो जो मोटे मोटे पेच बनते हैं, जो इस तरह की तकलीफ़ रहती है, उसमें ये लाभकारी होता है। अच्छा देखिए, इसको लगाने के बाद मॉइस्चराइजिंग क्रीम का इस्तेमाल करें आप, ताकि त्वचा जो वहाँ पर जल गई है या कुछ इन्फेक्शन हो, नुकसान हो गया है जगह पर, तो ये हल्का फुल्का क्रीम लगाने के बाद वापस ठीक हो जाता है। अब हमने तो ये देखा ही कि जो मोटी स्किन हो गई हो, फुली फुली स्किन हो गई हो, पपड़ीदार स्किन है, तो उस जगह पर इसे लगाना चाहिए। देखिए, चेहरे पर ये क्रीम, ये ऑइंटमेंट लगाने का नहीं होता है, चेहरे पर ना लगाएं। अब इसको लगाने के बाद यदि आपको संबंधित जगह पर जलन हो रही है, खुजली हो रही है और बिल्कुल आसानी स्थिति उत्पन्न हो गई हो, तो समझिए कि ये इसका साइड इफ़ेक्ट है और आपको इस ऑइंटमेंट को लगाना बंद कर देना चाहिए। तो बड़ी सावधानी से इसका उपयोग करना चाहिए। कहाँ ऐसी ऑइंटमेंट में कभी ये चम्मच देखा है आपने? नहीं दिया जाता है। तो हाथ से बिल्कुल ना छुएं, क्योंकि जिस जगह पर यदि ये टच हो गया तो वो जगह को ये जला देगा। जला इन द सेंस कि वो जगह पर चमड़ी जो है वो काली पड़ जाएगी और इस तरह की स्थिति हो सकती है। तो इसका इस्तेमाल बड़े सावधानी से करें। usv कंपनी का ये आता है, बहुत ही अच्छा है, लेकिन सावधानी से आप इस्तेमाल करेंगे तब अच्छा है। चेहरे पर, आंखों पर इस तरह की गति, इस तरह की जगहों पर ना लगाएं और डॉक्टर के पसंद के बाद आप इसे लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। डेरोबिन टेबलेट के ऊपर ये जानकारी थी और जानकारी से ज़्यादा सावधानी बरतने की सलाह दिया जाता है और उम्मीद है कि ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।